हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन sumag ointment के बारे में। जी हाँ, sumag Ointment खासकर स्किन पे जो फोड़े होते हैं, फुंसी होता है, बाल तोड़ होता है, स्किन पे जो वुंड होता है, घाव होता है, साथ ही साथ जो घाव, वुंड, फोड़े, फुंसी उसको पका के उसको बहाने का, सुखाने का भी काम करता है ये आपका sumag Ointment। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे sumag Ointment के अंदर मेन एपीआई, मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग क्या होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस क्रीम की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, sumag Ointment के अंदर जो मेन एपीआई, मेन कंटेंट होंगे, टोटल यहाँ पे तीन कंटेंट मिले हुए होते हैं डियर। सबसे पहले बात करेंगे मैग्नीशियम सल्फेट मिला होगा, अगला है सल्फा एसिटामाइड मिला होगा और यूरिया। इन तीन कंटेंट का मिक्सचर इस sumag Ointment में होता है। मैन्युफैक्चर की बात कर ले तो हिंद फार्मा लिमिटेड द्वारा बनाई जाती है। 25 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और एक जार यानी कि 75 ग्राम ऑइंटमेंट की कीमत लगभग 150 से 120, 180 कभी-कभी बदलती रहती है, 200 के आसपास होती रहती है डियर। बात करेंगे इसके यूजेस की। जी हाँ, मेनली किस लिए यूज की जाती है। देखिए, स्किन पे जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, घाव हो गया, फोड़ा हो गया, फुंसी हो गया, बाल तोड़ हो गया, साथ ही साथ आपका जो ड्राई स्किन हो गया, सोर मसल हो गया, छोटे मोटे वुंड हो गए और इलनेस जो हो गई, उससे लड़ने के लिए, उसको ठीक करने के लिए sumag Ointment का इस्तेमाल किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो भी स्किन पे हो गए, यहाँ पे देख सकते हो बाल तोड़, फोड़े फुंसी, पस हो गया, मवाद हो गया, हाथों में, उंगलियों में, हर जगह पे जो भी इन्फेक्शन हुआ वो sumag Ointment ठीक कर देगा। साथ ही साथ जो हमारा ड्राई रफ स्केली स्किन होता है, इची स्किन होता है, स्किन पे जो इरिटेशन होता है, इन सारी समस्याओं को भी दूर करने के लिए sumag Ointment एक बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम कैसे करता है। देखिए, टोटल तीन अलग-अलग कंटेंट मिले होते हैं, सबका अलग-अलग रोल है। मैग्नीशियम सल्फेट की बात करें तो एक तरह से नेचुरल एक्सफोलिएंट और एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी रखता है, जिससे जो भी इन्फेक्शन घाव है उसका जल्दी से जल्दी ये ठीक करने का काम करेगा। सल्फा एसिटामाइड क्या करेगा, जो एक्ने हैं, फोड़े हैं, फुंसी है, मुहासे हैं, जो हमारे डर्मेटाइटिस है स्किन पे, उन चीजों को ठीक करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। यूरिया क्या करेगा, स्किन को मॉइस्ट करेगा, स्किन को अच्छा लुक प्रदान करेगा। बात करेंगे डोजेस की, तो मेनली इसका डोज आपके डॉक्टर के हिसाब से ही होना चाहिए, जहां पे भी अफेक्टेड एरिया उसको अच्छे से क्लीन और ड्राई करके ही लगाएं। बात करेंगे कुछ प्रिकॉशन की, तो जितने अमाउंट में बोला गया है उसी अमाउंट में अच्छे तरीके से इसको अप्लाई करें। अप्लाई करते हुए जेंटली इस ऑइंटमेंट का मसाज करना चाहिए और ये मसाज करने के लिए, के लिए जो हमारी क्रीम होती है, जो ऑइंटमेंट होती है, सिर्फ एक्सटर्नल यूज के लिए होती है, इंटरनली इसको कहीं भी अप्लाई न करें।
बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इस ऑइंटमेंट इस क्रीम को लगाने के बाद थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन स्किन पे देखने को मिल सकती है, स्किन पे थोड़ी सी इरिटेशन देखने को मिल सकती है, इचिंग वगैरह देखने को मिल सकती है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका sumag Ointment. जी हाँ, एक ऐसा ऑइंटमेंट जो कि आपके स्किन पे जो भी इन्फेक्शन होते हैं, फोड़े होता है, फुंसी होता है, बाल तोड़ होता है, जो घाव पक नहीं पाता उसको पकाता है, अदर जितने भी एलर्जी इन्फेक्शन होते हैं, इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए sumag Ointment का इस्तेमाल किया जाता है। इस ऑइंटमेंट इस क्रीम की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके से और क्रीम की जानकारी चाहिए तो इस प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.